हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे डायबिटीज़ और तनाव में क्या संबंध होता है। जी हाँ, अगर आपको डायबिटीज़ है तो डिप्रेशन या तनाव आपके लिए कितना खतरनाक होता है, और अगर आप डायबिटीज़ के शिकार नहीं हैं, यानी आपको डायबिटीज़ नहीं है, तो भी डिप्रेशन या तनाव आपको कैसे नुकसान पहुंचाता है। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ आज के समय की तेज़ी से बढ़ने वाली एक ऐसी समस्या है जिससे हमारा देश ही नहीं बल्कि पूरा विश्व जो है वो मुसीबत में फंसा हुआ है। अगर बात करें डायबिटीज़ के सबसे मुख्य कारण की, तो आप समझिए कि डायबिटीज़ के होने का सबसे मुख्य कारण कहीं ना कहीं हमारा ख़राब लाइफ स्टाइल है। और इसी ख़राब लाइफ स्टाइल में सबसे ज़रूरी है तनाव। अगर आप तनाव में रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, तो आपको डायबिटीज़ होने की संभावना ज़्यादा है। और अगर आप पहले से डायबिटिक हैं तो यही तनाव या डिप्रेशन आपके ब्लड शुगर लेवल को तेज़ी से बढ़ा सकता है। तो आप समझिए कि आज के समय में आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप सबसे पहला काम यही कीजिए कि तनाव को कम कीजिए। जितना तनाव से दूर रहेंगे उतना ही डायबिटीज़ में ब्लड शुगर लेवल आपका कंट्रोल में रहेगा। और अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो भी आपको तनाव से दूर रहना चाहिए, क्योंकि तब आप डायबिटीज़ या डायबिटीज़ से जुड़ी बीमारियों से आसानी से बच पाएंगे। तो किसी भी स्थिति में अपने भीतर तनाव को बिल्कुल ना पनपने दें। फिर जान लेते हैं कि डायबिटीज़ और तनाव में एक्चुअली साइंटिफिक तरीके से क्या संबंध होता है। तो मैं आपको बताऊं कि वैसे तो डायबिटीज़ और डिप्रेशन का संबंध समझना मुश्किल है, लेकिन डायबिटिक न्यूरोपैथी या फिर ब्रेन में ब्लड वेसल्स के ब्लॉक होने पर किसी भी व्यक्ति को तनाव हो सकता है। और बता दें कि जब व्यक्ति तनाव में रहता है तो उसके दिमाग में हो रहे बदलाव के कारण डायबिटीज़ की समस्या और गंभीर हो सकती है। और दूसरी तरफ आपको ये भी समझना चाहिए कि कोई डायबिटीज़ से पीड़ित व्यक्ति अगर तनाव से ग्रस्त होता है तो उसके कारण उसका डायबिटीज़ मैनेज होना मुश्किल हो जाता है, यानी ब्लड शुगर लेवल आसानी से कंट्रोल में नहीं आ पाती। तो अब जान लेते हैं कि डायबिटीज़ में अगर आप डिप्रेशन का शिकार हैं, तनाव का शिकार हैं, तो इसके क्या लक्षण हैं। तो इसका सबसे पहला लक्षण है कि व्यक्ति को थकान और सुस्ती होती है और किसी भी वस्तु या चीज़ पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता। फिर एक और लक्षण है कि ज़रूरत से ज़्यादा भूख लगती है या फिर भूख बिल्कुल बंद हो जाती है। फिर ज़्यादा नींद आना या बिल्कुल नींद ना आना भी एक डिप्रेशन का लक्षण माना जाता है। फिर बिना किसी कारण के तनाव होना या चिंता होना या खुद को अकेला महसूस करना और हर वक्त उदास महसूस करना भी, ये सब डिप्रेशन के लक्षण हैं डायबिटीज़ में।
आप समझिए कि खुद को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करना भी डिप्रेशन का एक लक्षण है। और अब जान लेते हैं कि डायबिटीज़ में आने वाले डिप्रेशन के इस लक्षण को कैसे बैलेंस करें, यानी इससे कैसे बचें। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि आप अपने मेटाबॉलिज्म को, हेल्दी लाइफस्टाइल को कंट्रोल में रखिए और मोटापे को कंट्रोल करें। तनाव बढ़ने पर डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें और एक्सरसाइज और योगा रेगुलर करें, इसको अपने लाइफस्टाइल का हिस्सा बनाएं। कम से कम सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें रोज़ाना और खान-पान की गलत आदतों को सुधारें और जल्दी सोने और जल्दी जागने की आदत डालिए। समय-समय पर अपना ब्लड शुगर चेक कराइए और अपनी डाइट में पोषक तत्वों को जोड़िए। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। Thank you very much.